अगर आपके अंदर भी कुछ गलत आदतें हैं तो इस वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखें, क्योंकि कुछ गलत आदतें आपको बना सकती हैं दरिद्र और गरीब। जानिए ये बहुत ही ज़्यादा काम की बातें। दरिद्र कोई मन से होता है और कोई धन से। वास्तुशास्त्र और ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि आपको कुछ बुरी आदतें भी आपको दरिद्र बना सकती हैं। हालांकि भौतिक जीवन में मनी मैनेजमेंट जो सही तरीके से करता है वही धनवान रहता है। आज हम आपको वास्तु और ज्योतिष के आधार पर कुछ बातें बता रहे हैं जिनका ध्यान आपको रखना चाहिए। यदि आपकी ऐसी आदतें हैं तो उसे बदल लीजिए। आइए जानते हैं उन आदतों के बारे में। नंबर एक, वास्तुशास्त्र में साफ सफाई को बहुत महत्व दिया गया है। कहते भी हैं कि स्वस्थ तन में स्वस्थ मन और साफ घर में लक्ष्मी का निवास होता है। यदि आप घर को गंदा करके रखते हैं, वो भी ईशान कोण यानी कि उत्तर पूर्व की दिशा, तो यह अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। नंबर दो, आप अपने घर की रोज साफ सफाई करें। गंदे घर में माता लक्ष्मी का आगमन नहीं होता है। झाड़ू को लक्ष्मी जी का प्रतीक इसलिए ही मानते हैं कि उससे साफ सफाई होती है। नंबर तीन, तिजोरी या वह अलमारी जिसमें रुपए और गहने रखते हैं, उसके पास झाड़ू ना रखें। यह आपकी आय को प्रभावित करने वाली आदत है। नंबर चार, जिस घर में बुजुर्गों का सम्मान नहीं होता है वहां पर आयु, विद्या, यश और बल का हानि होता ही है। लक्ष्मी जी भी उस घर को छोड़ देती हैं। आपको भी अपने बुजुर्गों का सम्मान करना चाहिए, उन्हें खुश रखना चाहिए। नंबर पाँच, चिल्लाकर बात करने, अनावश्यक कहीं भी थूकने और देर तक सोने से भी नकारात्मकता बढ़ती है। यह आपकी आय को भी प्रभावित करती है। नंबर छः, घर के आग्नेय कोण में धन ना रखें। ऐसा करने से घर के मालिक की आय प्रभावित होती है, धन में कमी आती है। नंबर सात, कई बार लोग अलमारी में चाबी लगाकर ही छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से धन में बहुत लॉस होता है। नंबर आठ, यदि आपने घर की सीढ़ी के नीचे तिजोरी रखी है तो वह अलमारी या फिर वह अलमारी जिसमें आप रुपए रखते हैं तो उसे हटा दें, क्योंकि ऐसा करना बहुत अशुभ माना जाता है। बंधुओं, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जय माता दी।